नमस्कार, मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP Haryana. आज बात करेंगे हरियाणा में भाजपा का नया प्रदेश अध्यक्ष कौन होगा। इसकी चर्चा लंबे समय से चलती आ रही है। कौन कौन से नाम सामने आ रहे हैं, इस विषय पर आज हम बात करते हैं। आज हमारे साथ है एनजेपी के प्रधान संपादक वरिष्ठ पत्रकार mahesh kumar vaid। Sir बताइए, भाजपा का हरियाणा में नया प्रदेश अध्यक्ष कौन हो सकता है, किसकी संभावना आप देख रहे हैं?
शैली, कई दिनों से चर्चा चल रही है। जैसा कि सभी जानते हैं, इस समय दोनों जिम्मेदारी मुख्यमंत्री की भी और प्रदेश अध्यक्ष की भी नायब सैनी के पास है। लोकसभा चुनाव में भी पार्टी को इसका नुकसान झेलना पड़ा, क्योंकि एक तरह से पूर्णकालिक प्रदेश अध्यक्ष नहीं था। नायब सैनी के पास मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी, वो सरकार भी चला रहे हैं, संगठन भी, तो ऐसे में निश्चित रूप से नियुक्ति जल्दी होने वाली है। हम दो चीज़ें स्पष्ट कर देते हैं कि भाजपा जल्दी ही प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त करने वाली है। मुझे लगता है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष की नियुक्ति से पहले प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति जेपी नड्डा के अध्यक्ष रहते हुए ही हो जाएगी, ऐसा मेरा मानना है। तो पहली बात तो ये कि अध्यक्ष जल्दी नियुक्त होने जा रहा है। दूसरी बात यह है कि पार्टी जातीय समीकरण का बहुत ध्यान रखेगी। ये हम मानकर चल सकते हैं कि आ, सोशल इंजीनियरिंग भाजपा इस तरह बनाएगी ताकि सभी जातियों को सम्मान मिल सके। तो जो मौजूदा परिस्थिति है उसमें नायब सैनी चीफ मिनिस्टर हैं, दो हरियाणा से मंत्री OBC से हैं कृष्णपाल गुर्जर और rao inderjeet singh, तो दोनों मंत्री हैं और मनोहर लाल हैं, वो पंजाबी समुदाय से आते हैं। इसलिए मुझे लगता है OBC से कोई चेहरा नहीं आएगा। हालांकि सुधा यादव के नाम की चर्चा चल रही है, लेकिन मुझे लगता है OBC चेहरा प्रदेश अध्यक्ष नहीं आएगा। मुझे लगता है भाजपा इस बार किसी ब्राह्मण को प्रदेश अध्यक्ष बना सकती है, ऐसा मेरा मानना है।
ब्राह्मण चेहरा कौन होगा?
ब्राह्मण चेहरे में कई नाम चल रहे हैं। देखिए, पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि पार्टी मनोहर लाल की छाया से मुक्त हो पाती है या मनोहर लाल ही फैसले लेते हैं। अभी मनोहर लाल कैबिनेट मंत्री बनकर चले गए, लेकिन यह आम धारणा है कि मनोहर लाल ही हरियाणा भी संभाल रहे हैं। सत्ता में भी उनका दखल है और संगठन में भी उनकी पूरी भूमिका है, ऐसा माना जा रहा है।
जी।
मनोहर लाल वरिष्ठ है, उनकी भूमिका से हमको कोई मतलब नहीं, ये पार्टी को देखना है। लेकिन अगर मनोहर लाल की चली तो उनके पास कुछ नाम है, वो ajay god है उनकी पसंद।
जी।
आ, अगर किसी ब्राह्मण को सौंपते हैं तो ajay god उनकी पसंद है, और किसी जाट समुदाय से सौंपते हैं तो सुभाष बराला उनकी पसंद है, और किसी anuschit jaati के चेहरे को आगे लाती है पार्टी तो कृष्ण लाल पंवार उनकी पसंद है, ऐसा मेरा मानना है। और मनोहर लाल की छाया से मुक्त होकर के अगर किसी को जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो जाट समुदाय से कैप्टन अभिमन्यु का नाम भी है, और इसके अलावा जो ब्राह्मण चेहरे की हम बात कर रहे हैं, मैं बार बार जो कह रहा हूँ कि ब्राह्मण चेहरे को आगे ला सकती है पार्टी, तो मूलचंद शर्मा है, मोहनलाल बड़ौली है जो अभी लोकसभा चुनाव लड़ा था और मामूली अंतर से हार गए, तो किसी भी ब्राह्मण चेहरे को ला सकते हैं। ram bilas sharma का भी नाम चल रहा है, तो ये पार्टी को देखना है किसको लाएंगे। हम ये कह सकते हैं कि पार्टी किसी ब्राह्मण चेहरे को आगे लाएगी, ब्राह्मण चेहरे को पार्टी का अध्यक्ष बनाएगी। अगर ब्राह्मण को नहीं तो किसी राजपूत चेहरे को आगे ला सकती या किसी anuschit jaati वर्ग के चेहरे को ये जिम्मेदारी सौंप सकती है। जो
ram bilas sharma की उम्र भी थोड़ी अब ज़्यादा हो गई है, क्या आपको लगता है कि उनको पद मिल सकता है?
हाँ, ये आपकी बात सही है कि ram bilas sharma की उम्र थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन उनका सकारात्मक पक्ष ये है कि पूरे हरियाणा में उनकी पहचान है और विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं और वो उनका कद बड़ा है। वो डमी कहते हैं जो छाया अध्यक्ष हैं उस भूमिका में नहीं रहेंगे, उनमें निर्णय लेने की क्षमता है। ram bilas sharma को राव इंद्रजीत जैसे बड़े नेताओं का भी साथ मिल सकता है। लेकिन जो आप बता रहे कि उम्र का जो है वो हो सकता है उनकी उनकी उम्र ज़्यादा हो, अधिक एक्टिव नहीं रह पाएंगे ऐसा सोचने वालों की संख्या ज़्यादा हो और उनका नंबर न आए। हालांकि सोशल मीडिया पे दो तीन दिन से उनका नाम चलाया हुआ है, लेकिन मेरा आ, मैं आपसे सहमत हूँ, शायद उनका उम्र की वजह से नाम रह जाए, लेकिन मैं इनकार भी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उनकी वरिष्ठता और चुनाव नज़दीक देखते हुए उन्हें ये दायित्व तो सौंपा भी जा सकता है। क्योंकि हम देखते हैं 2014 में उन्हीं के नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया जब पार्टी पहली बार पूर्ण बहुमत से आई थी। जी।
जाट समुदाय में अगर हम बात करें op dhankhar की, उन्होंने अच्छा काम किया है, पन्ना प्रमुख तक काम किया है, जमीनी स्तर तक का उन्होंने काम किया है, लोगों से जुड़े हैं वो, तो क्या आपको नहीं लगता उनका नाम भी आ सकता है?
शैली, आपकी बात सही है। ओम प्रकाश धनखड़ ने जमीनी स्तर पर काम किया, संगठन को खड़ा किया। उनके विरोधी भी इस बात को मानते हैं कि धनखड़ जब तक इस दायित्व पर था पार्टी एक बंधी हुई मुट्ठी की तरह दिख रही थी और काफ़ी उसमें था। लेकिन ये अब सर्वविदित हो चुका है कि मनोहर लाल और उनकी ट्यूनिंग सही नहीं थी, इसी कारण जो है नायब सैनी को लाया गया, धनखड़ को हटाया गया। तो जब धनखड़ को हटाया गया, हालांकि ओम प्रकाश धनखड़ नायब सैनी से बहुत खुश हैं और आ, अपने मित्रों के बीच वो इस बात की चर्चा भी करते हैं कि नायब सैनी को चीफ मिनिस्टर का फैसला सही है और इससे पार्टी ज़्यादा अच्छे परिणाम लेकर आएगी। लेकिन मेरा मानना है कि ओम प्रकाश धनखड़ को दोबारा इस पद पे नहीं लाया जाएगा, क्योंकि ये सवाल उठेगा फिर हटाया ही क्यों गया था जो है। तो इसलिए मैं आ, मुझे नहीं लगता कि ओम प्रकाश धनखड़ को दोबारा लाया जाएगा। मेरा अभी भी यही मानना है। जब हम राज्यसभा की और लोकसभा की सीटों की बात करें तो मुझे लगता है कि पार्टी को एक ब्राह्मण चेहरा अध्यक्ष के रूप में आगे लाना होगा समीकरण साधने के लिए और अच्छे से चुनाव लड़ने के लिए विधानसभा में।
अभी लोकसभा और राज्यसभा के समीकरणों के बारे में आप बताइए क्या स्थिति है?
शैली आप देखिए, लोकसभा में भाजपा के दस में से पाँच जीते हैं, तो अनुसूचित जाति का एक भी चेहरा नहीं जीता है।
जी।
अम्बाला भी हार गई पार्टी और सिरसा भी हार गई, तो दोनों जगह उनके वो नहीं है।
और सिरसा भी।
राज्यसभा में कृष्णलाल पंवार है, उनके हम बता ही रहे हैं उनको दायित्व सौंपा जा सकता है।
जी।
मनोहर लाल की पसंद भी है वो। बनवारी लाल है, पार्टी के पास बड़ा चेहरा है अनुसूचित जाति का, लेकिन मुझे नहीं लगता वो कैबिनेट मंत्री से हटा करके उनको अध्यक्ष की बागडोर सौंपी जाएगी। तो मुझे लगता है अभी तो अनुसूचित जाति का कोई चेहरा नहीं, पार्टी के पास पांच है, उनमें से करनाल से मनोहर लाल खुद हैं, वो कैबिनेट मंत्री बन चुके हैं, और भिवानी महेंद्रगढ़ से हम बात करें तो चौधरी धर्मवीर है, और यहाँ से हम बात करें तो गुड़गांव से राव इंद्रजीत और फरीदाबाद से कृष्णपाल गुर्जर वो चुनाव जीते हैं।
महेंद्रगढ़ से धर्मवीर सिंह।
तो ये दोनों चुनाव जीते हैं, दोनों OBC से हैं और दोनों मंत्री बना दिए, तो इसलिए OBC का तो जो है नाम हम जो है आउट कर ही देते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और एक जो है हम देखते हैं नवीन जिंदल है, तो नवीन जिंदल कांग्रेस से आए हैं, उनको चुनाव लड़ने के लिए राजी किया गया था, तो उनके बारे में भी हम अध्यक्ष पद की नहीं सोच सकते। तो पांचों सांसदों में हम अब नहीं सोच सकते क्योंकि तीन मंत्री बन चुके हैं, नवीन जिंदल नए हैं, संगठन का जो भाजपा का संगठन है, भाजपा का जो आरएसएस की छाया के अधीन जो संगठन चलता है, उसको समझने में नवीन जिंदल को टाइम लगेगा।
जी। हम्म।
अभी वो भाजपा ही हुए हैं, नए नए आए हैं। और चौधरी धर्मवीर वो जाट समुदाय से हैं और वो संगठन की बजाय वो सत्ता की राजनीति उनको ज़्यादा पसंद है और वो सत्ता के ही आदमी हैं। अब बच गए राज्यसभा में। राज्यसभा में हम देखते हैं सुभाष बराला है, जाट समुदाय से हैं, और रामचंद्र जांगड़ा है, बीसीए से हैं, और एक नाम है जो अपना कृष्णपाल पंवार है, वो अनुसूचित जाति से, और एक राज्यसभा में जो हम बात करें कार्तिकेय शर्मा, वो भी वो निर्दलीय हैं, लेकिन वो भाजपा के समर्थन से बने थे।
हम्म। कृष्णपाल का कार्तिकेय शर्मा।
उनको भाजपा की जो उनके पास भाजपा का उनके नाम पर ठप्पा नहीं है जो।
जी जी।
तो ये चारों जब हम बात करते हैं राज्यसभा की, पांचवी सीट खाली है अभी, तो सत्ता संतुलन साधने के लिए मुझे फिर मैं एक बार कहूँगा कि किसी ब्राह्मण को ही बागडोर सौंपी जाएगी।
हम्म
ब्राह्मण चेहरों में रामविलास शर्मा भी है, मोहनलाल बड़ोली भी है, मूलचंद शर्मा भी है, ajay god भी है। ये समय तय करेगा कि इनमें से किसका नंबर आएगा। लेकिन पार्टी ने अगर ये देखा कि हरियाणा की राजनीति में जाट बिल्कुल ही एकदम कांग्रेस के साथ गया है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ गया है, कुछ थोड़ा सा प्रयास किया जाए, क्योंकि भाजपा के पास पहले दुष्यंत चौटाला साथ थे, उस समय लगता था भाजपा जाटों को साध रही है, जाटों को साथ लेकर चल रही है, लेकिन अब तो बिल्कुल ही ये गणित गड़बड़ा गया है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी स्थिति में कैप्टन अभिमन्यु या किसी दूसरे जाट नेता को भी पार्टी बागडोर सौंप सकती है।
जी।
तो पहला हमारा ये मानना है कि किसी ब्राह्मण चेहरे को और दूसरा किसी जाट चेहरे को दो। तो ब्राह्मण चेहरे की बात करें तो ब्राह्मण चेहरे में हम बता ही चुके हैं, ajay god भी है, मोहन Badole भी है, मूलचंद शर्मा भी है, और सबसे वरिष्ठ नेताओं में से एक ram bilas sharma भी है।
ram bilas sharma.
तो ये ब्राह्मण हो गए। जाट समुदाय में कैप्टन अभिमन्यु है, सुभाष बराला है, इनकी हम बात कर सकते हैं। महिपाल ढांडा भी है वैसे तो, लेकिन हम दो नाम जो इनको कर रहे हैं कि इन पर, पर चर्चा हो सकती है। तो ब्राह्मण और जाट समुदाय, ऐसा मेरा मानना है।
क्या anuschit jaati में संभावना नहीं दिखती आपको?
हाँ, ये ठीक बात है। anuschit jaati का जो वोट बैंक था, जो पूरा का पूरा anuschit jaati के जो वोट थे, मतदाता थे, वो इस बार भाजपा को छोड़ गए हैं और वो कांग्रेस के परंपरागत वोटर थे, कांग्रेस की तरफ ही चले गए। तो भाजपा उनको साधने के लिए किसी दलित को, anuschit jaati के चेहरे को भी आगे ला सकती है। तो दलित, जाट और ब्राह्मण, इन तीनों में से कोई भी चेहरा आ सकता है और मुझे लगता है बहुत जल्दी ही इनकी नियुक्ति हो जाएगी। और नाम अगर साफ करने हो तो आप दो दिन बाद फिर मेरे साथ चर्चा करना, क्योंकि मुझे लगता है 21 तारीख को भाजपा की एक बड़ी बैठक होने वाली है और वो मेरे सूत्रों के अनुसार मुझे जो जानकारी मिल रही है, इस बैठक में प्रदेश अध्यक्ष का नाम लगभग तय कर लिया जाएगा, प्रदेश अध्यक्ष का। और ये नाम तय करने के साथ साथ राज्यसभा का चेहरा भी पार्टी तैयार कर लेगी, ताकि एक साथ डबल मैसेज चले जाए कि, कि एक जाति को साधने के लिए अध्यक्ष पद और दूसरी जाति को साधने के लिए राज्यसभा का सदस्य जो है उनको उन उम्मीदवार बना दिया जाए, ऐसा मेरा मानना है।
ओके, धन्यवाद सर।
धन्यवाद।